असलाम अलेकुम रह्तिल्लाही वबरकातू, एक्सिलेंस ओनलाइन की तरफ से खुश्यामदीद, आज के इस लेक्चर में हम कंसिस्टेंसी के बारे में डिस्किस करेंगे, बेसिकली स्टेटिस्टिक्स में एक क्वेसिन अक्सर आपको देखने में नज़र आया होगा, जिसमे दो आपको different data set दिये होते हैं, जिनको आपको select करना होता है, जिनमें से कौन सा ज्यादा consistent है, तो सबसे पहले एक basic concept याद रखिएगा, consistent का मतलब यह होता है, जिसमें variation सबसे कम हो, यानि for example, इनसानों की भी अगर आप देख लें, कि अगर कोई इनसान हो, जिसका mood आपको guess क करना मुश्किल हो, क्योंकि हर वक्त उसका mood नया होता है, मतलब उसके mood में variability ज्यादा होती है, तो आप उसकी prediction आसानी से नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो ज्यादा consistent हो, जिसके बारे में आपको मालूम हो, कि इसमें अगली value जो होगी, जो किसी इनसान की बात कर रहे हैं, उसका देटा में ज्यादा variation हो, वो डेटा सेट कम consistent होता है, तो ऐसी हमारे पास screen पर एक example मौझूद है, जिसमें दो data set है, different दो companies के, जिनमें उन्हों का stock उन्होंने pay, stock पर जो dividend pay किया है, वो आपको लिखके दिया गया है, इस बार की जो lecture की videos बनाए गई हैं, उसमें इस बात का लखा गया है कि examination point of view से student को किस तरह attempt करना हो, इसलिए हमने screen पर आपको एक पूरी copy कर page show किया है, जिसमें आपको हम answer के steps भी show करेंगे, किस तरह आपने show करने होता है, तो data set हमारे बास stock A और stock B, दो different stocks हैं, उनके dividends मौझूद हैं, और हमें इन दोनों stocks में से company A या company B में से select क कि कौन सी company ज्यादा consistent है, तो statistically हम यह करेंगे कि दोनों का coefficient of variation find out करेंगे, और जिसका coefficient of variation कम होगा, वो ज्यादा consistent होगा, क्योंकि variation जितनी ज्यादा हो, पहले भी discuss कर चुके हैं, वो कम consistent होता है, तो उसके लिए हमें coefficient of variation find out करना होगा, और data के हमारे पास क्योंके 2 stocks हैं, तो ह हमें simultaneously दोनों का coefficient of variation साथ साथ calculate करना पड़ेगा, तो उसके लिए जो हमें columns की ज़रूरत होगी, एक column stock A के लिए x का होगा, और दूसरा उसके square का होगा, बिल्कुल इसी तरह stock B के लिए भी x और x square का होगा, तो जब हम data को copy करेंगे, इनकी तमाम values को हमने screen पर लिख लिए औ और उनके squares को calculate करके उनको भी add कर लिया, इसमें एक बाद आप गौर से अगर देखें, तो stock A और stock B दोनों का sum है वो same आ रहा है, लेकिन इनमें variation बहुत ज्यादा नजर आएगी आपको जवाब आगे देखेंगे, तो coefficient of variation के लिए हम पहले भी पढ़ चुके हैं, कि हमें mean औ हमारे पास ungroup data है, formula है summation x divided by n, तो हमारे पास जो stock A और stock B, दोनों का observations का sum है वो 45 है और number of observations 9 है, तो 45 हो जब 9 से divide करेंगे, तो x bar यानि के average हमारे पास दोनों stocks, तो दोनों की average हमारे पास 5 आई है, इसमें एक बाद आप देख सकते हैं कि average दोनों की बराबर है, लेकिन variation में difference जो कि हम आगे देखेंगे, अब हमें standard deviation find out करना है, standard deviation का ungroup data का formula होता है, summation x square over n, minus summation x over n का whole square, यानि के mean का square, और इस तमाम का हम square root find out करते हैं, तो क्यूंके हम पहले भी x square, stock A और stock B, दोनों का find out कर चुके हैं, value जब इनके हम substitute करेंगे, stock A और stock B की, तो हमें standard deviation calculate होकर, A का 4.11, और B का standard deviation हमें 1.15 मिलेगा, अब हमें coefficient of variation find out करना है, जिसका formula है standard deviation divided by mean multiply by 100, यानि के coefficient of variation दर असल standard deviation को mean की percentage में show करता है, कि ये data अपने mean से कितने percentage में variation कर सकता है, तो standard deviation जब A का हमने find out किया, तो 4.11 divided by 5 multiply by 100, और B के लिए 1.15 divided by 5 multiply by 100 से हमारे पास, A का 16%, almost 16% और B का 4.62 परसंट आता है, तो वो 16% vary कर रहा है, 16% उसमें variation है और उसमें 4% variation है, तो obviously जिसमें कम variation होती है, वो ज्यादा consistent होता है, तो हम अपने result में लिखेंगे कि क्योंके coefficient of variation stock B का कम है, तो लहाजा stock B हमारे लिए ज्यादा preferable है या consistent है, इसी के साथ ही हमारा आ अरिव के साथ है, तो वो जबगे कि का उसमें होता है, तो हम भी कर ठाधा है, तो हमारे नहादा का कम बारा आता है, वो जxisॉड़ोई पर अभी का जलने देक about 2-3 मज़में जास सकत फूसमें आफॉठी है